हेलो एवरीवन, तो आज हम इस वीडियो के द्वारा हिन्दी व्याकरण का निबंध लेखन, जो कि एक लेखन कला है, इसे हम देखेंगे कि निबंध लेखन के समय, निबंध लिखते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। इससे पहले वाले वीडियो में हमने सार लेखन अर्थात सारांश लेखन किया था, आप उसे भी देख लें, वो भी एग्ज़ाम में आते हैं। तो ये सारे जितने भी ग्रामर लेखन कार्य के जितने भी बिंदु हम लोग पढ़ रहे हैं, चाहे वो निबंध लेखन हो चाहे वो सारांश लेखन हो, ये सारे बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो आइए इसे हम स्टार्ट करते हैं। निबंध लिखते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए उन्हें देखते हैं। सबसे पहला दिया है पॉइंट, विषय का चुनाव। दो तीन विषय दिए गए हैं आपको, जैसे दो तीन टॉपिक दिया गया है, तो उसमें आप कैसे उसका चुनाव करेंगे। निबंध के दिए गए विषयों में से किसी एक विषय को सावधानी से चुन लीजिए। कुछ विद्यार्थी जल्दी में किसी भी विषय पर निबंध लिखना प्रारंभ कर देते हैं, किंतु 10-12 पंक्तियाँ लिखने के बाद वे आगे लिख नहीं पाते और उस निबंध को अधूरा छोड़कर दूसरे विषय पर लिखना शुरू कर देते हैं। परीक्षा की दृष्टि से ऐसा करना हानिकारक सिद्ध होता है, इसलिए विद्यार्थियों को भलीभांति विचार करके उसी विषय पर अपनी कलम उठानी चाहिए जिस पर लिखने के लिए उसके पास पर्याप्त सामग्री हो। विषयों का चुनाव, जैसे दो तीन सब्जेक्ट पे आपको निबंध लिखने के लिए दिया गया है, उसमें से कहा जाता है कि इसमें से किसी एक विषय पर आप निबंध लिखें। तो कई बार आप क्या करते हैं कि जल्दबाजी में कोई भी एक निबंध उठाकर लिखना स्टार्ट करते हैं और 10-12 लाइनें लिखते हैं, उसके बाद आपको उसके आगे का आता ही नहीं कि अब क्या लिखा जाए, और आप उसे अधूरा में ही छोड़ देते हैं। फिर आपको ऐसा लगता है कि इसके, इससे अच्छा तो ये होता कि मैं इस सब्जेक्ट पर या इस विषय पर निबंध लिखना स्टार्ट करता, और फिर आप उसके ऊपर निबंध लिखना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये बहुत ही गलत तरीका है। इसीलिए दो मिनट का समय लगेगा, लेकिन एक बार अच्छे से समझ ले, सोच ले, विचार कर ले, उसके बाद ही किसी एक विषय पर निबंध लिखना प्रारंभ करें। जो भी विषय पर आपके पास ज़्यादा सामग्री हो, उसके बारे में ज़्यादा नॉलेज हो, उसी विषय पर आप निबंध लिखें। तो इस प्रकार से आप विषय का चुनाव कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट दिया है आपका रूपरेखा। निबंध का विषय चुनने के बाद उस पर विचार करके कच्ची रूपरेखा अवश्य तैयार करनी चाहिए। रूपरेखा से निबंध की लंबाई का अंदाज लग जाएगा। यदि वह लंबी, अधिक लंबी जान पड़े तो कम महत्व के मुद्दों को छोड़ देना चाहिए। रूपरेखा, ढांचा तैयार करना। तो सबसे पहले एक रफ में हम देख लेंगे कि हमें क्या-क्या लिखना है, पॉइंट आउट कर लेंगे। ये नहीं कि रफ में पूरा निबंध लिख कर देख रहे हैं, तब तो ये समय की बर्बादी होगी। आपको एक फॉर्मेट ऐसे ही देखना है कि कितने ज़्यादा आपको इसमें सामग्री के बारे में ज़्यादा नॉलेज है, कितना ज़्यादा आप लिख सकते हैं। एक रूपरेखा तैयार कर ले, उसके बाद आपको उसके आधार पर पता चल जाएगा कि ये कितना लंबा आप लिख पाएंगे। और आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा ही लंबा हो जा रहा है, तो जो बिना काम के सेंटेंस है, बिना काम के जो वाक्य है, जो कम महत्व वाले, कम इम्पॉर्टेंट है, उसको आप छोड़ दीजिए। थर्ड है रूपरेखा का विस्तार। रूपरेखा भलीभांति तैयार करने के बाद ही उसके मुद्दों का क्रमशः उचित विस्तार करना चाहिए। क्या मुद्दा, रूपरेखा पर आप क्या लिखना चाहते हैं, उन मुद्दों को क्रमशः विचार करके ही उसके बारे में लिखना चाहिए। प्रारंभ या भूमिका, प्रारंभ कैसा करना चाहिए या भूमिका स्टार्टिंग कैसे करनी चाहिए। निबंध का प्रारंभ आकर्षक, स्वाभाविक और संक्षिप्त होना चाहिए। ये नहीं कि आपने एक पेज बस रूपरेखा ही तैयार कर दी है। अच्छा प्रारंभ आदि सफलता का द्योतक है। प्रारंभ निबंध के विषय से संबंधित होना चाहिए। यहाँ लिखा भी है, well begun is half done. तो अच्छा प्रारंभ, अगर आप कोई भी निबंध का प्रारंभ अच्छे तरीके से करते हैं तो पढ़ने वाले को भी आपके निबंध के बारे में पता चल जाता है कि इसने कैसा लिखा होगा। लेकिन आपने स्टार्टिंग में ही, प्रारंभ में ही बस लिखते जा रहे हैं, लिखते जा रहे हैं, जिससे कोई, उससे कोई मेल नहीं आ रहा है। जो कम महत्वपूर्ण की बातें वो भी आप ऐड करते हुए बस आपको लंबा लिखना है। इस तरीके से आपको काम नहीं करना है। प्रारंभ आपका बहुत ही आकर्षक होना चाहिए, जो नेचुरल है, जो स्वाभाविक है, उस विषय पर वो लिखना चाहिए। और ये नहीं कि बातों को बढ़ा चढ़ा कर लिखना, क्योंकि बहुत सारे लोग निबंध को लंबा दिखाने के लिए बहुत सारी बातें रिपीट करते हैं और बढ़ा चढ़ा के लिखते हैं। तो ये हमें नहीं करना है। इससे ऐसा नहीं होता है कि आपको ज़्यादा मार्क मिलेंगे। तो ये सोच को हमें हटाना है। और जो भी जहाँ से भी आप प्रारंभ करें तो वो हमेशा निबंध के विषय से ही संबंधित होना चाहिए, जिस विषय पर आप निबंध लिख रहे हैं। प्रारंभ या भूमिका के कुछ तरीके आप इस तरीके से भी कर सकते हैं कि विषय, जो भी विषय लिख रहे हो उसकी व्याख्या करके, विषय का महत्व स्पष्ट करते हुए, वर्तमान परिस्थिति की चर्चा करते हुए, जो भी विषय पर क्या वर्तमान परिस्थिति है उसके पर चर्चा कर सकते हैं। किसी संबंधित प्रसंग के उल्लेख से, कभी वो घटना हुई हो आपके साथ तो उस हिसाब से लिखना, किसी कहानी या संवाद से, किसी कहावत या लोकोक्ति से, किसी अवतरण से यानी सारांश से, या फिर किसी सारांश के अलावा जो अवतरण होता है आप उससे संबंधित जो भी आपको मुख्य बिंदु लगते हैं उस हिसाब से भी आप लिख सकते हैं, या फिर किसी काव्य पंक्ति से, कविता से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। मध्य भाग, अब निबंध के बीच का भाग कैसे लिखना हमें। निबंध का यह भाग बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इस भाग में विषय संबंधी महत्वपूर्ण बातों की चर्चा करनी चाहिए। जो भी विषय पर आप लिख रहे हैं उस पे क्या-क्या इम्पोर्टेंट बातें हैं उनके ऊपर भी ध्यान में रखते हुए हमें लिखना चाहिए, या उनको ध्यान में रखते ही हमें लिखना चाहिए। लास्ट है आपका उपसंहार या अंत कैसे किया जाए। तो अच्छे निबंध का अंत भी प्रारंभ की तरह ही अत्यंत स्वाभाविक होना चाहिए, संक्षिप्त होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए, आकर्षक होना चाहिए और भावपूर्ण होना चाहिए। जो भी रिलेट, जो भी विषय पर आप निबंध लिख रहे हैं वो बहुत ही स्वाभाविक होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए। ये नहीं कि आप एक ही लाइन को दस बार लिख रहे हैं तो वो आकर्षक नहीं होता है। और भावपूर्ण होना चाहिए, मतलब रिलेट करना चाहिए। इसमें से या इसमें पूरे निबंध का निचोड़ आ जाना चाहिए कि आपने पूरे निबंध में क्या लिखा है, वो आपको इस अंत में पढ़कर भी समझ में आ जाना चाहिए कि क्या आप कहना चाह रहे हैं। एक उदाहरण हम देख लेते हैं, जैसे है बाढ़ के दृश्य अथवा नदी का रौद्र रूप।
जिसमें दिया है बाढ़ का कारण बताना है, बाढ़ आने पर, बाढ़ के समय, बाढ़ का पानी उतर जाने के बाद हमारा कर्तव्य। और जब भी हम निबंध लिखें तो ऐसे नहीं कि पूरे पैराग्राफ में बस निबंध ही लिखते जा रहे हैं, ऐसा काम नहीं करना है। एक एक पैराग्राफ छोड़कर लिखना। एक टॉपिक आपने लिखा, फिर आपको स्पेस देकर फिर से दूसरा टॉपिक, जो बाढ़ के आने पर क्या होता है, बाढ़ के समय क्या होता है, तो इस प्रकार से लिखना है कि ये नहीं कि सारे निबंध को एक पैराग्राफ में ही कंप्लीट कर दिया जाए। सचमुच बाढ़ लोक माता नदी का रौद्र रूप है। जोरों की वर्षा से और ऊंचे पहाड़ों पर जमी बर्फ पिघलकर बहने से तट प्रदेश में बाढ़ का प्रलयंकारी तांडव नृत्य प्रारंभ हो जाता है। कभी-कभी भारी वर्षा के कारण नदी के बांध टूट जाते हैं और नदी में भयंकर बाढ़ आ जाती है। तो ये क्या कारण है ये हमने देखा। बाढ़ का जल प्रचंड वेग से हाहाकारता हुआ आगे बढ़ता है। उसकी क्रूर लपेट में जो कुछ आता है वह बरबस खींचा चला जाता है। जानवर रस्सी तोड़कर भागने की कोशिश करते हैं, वे दर्द भरी पुकार करते भागते हैं। ऐसे समय मनुष्य की दुर्दशा की कोई सीमा नहीं रहती। कोई घर के छप्पर या पेड़ पर चढ़ जाता है तो कोई गांव के पास यदि टीला अथवा ऊंची भूमि हो तो उसकी शरण लेने दौड़ता है। लोग बाढ़ के आने पर क्या करते हैं, तो सेकंड हमने देखा बाढ़ के आने पर और बाढ़ के समय। बाढ़ के भयंकर वेग से नदी किनारे पर खड़े बड़े बड़े पेड़ पल भर में मूल से उखड़कर यानी जड़ से उखड़कर गिर जाते हैं और प्रवाह में बहने लगते हैं। नदी किनारे बसी हुई बस्तियों के छोटे छोटे मकान पानी में जाते हैं और झोपड़ियों का तो नामो निशान भी नहीं रहता। पानी का वेग और स्तर बढ़ते ही मिट्टी के कच्चे घर एकदम गिरने लगते हैं। धड़ाम धड़ाम की आवाज़ों, कर्ण करुण पुकारों और हाहाकार से सारा वातावरण शोकाकुल हो उठता है। खेतों में खड़ी हुई फसलें नष्ट हो जाती हैं। डूबते हुए मनुष्य अपनी जान बचाने के लिए तिनके का सहारा ढूंढते हैं। कभी कभी कोई साहसी उन्हें बचा लेता है तो कभी कभी लोग बेबस होकर देखते ही रह जाते हैं। तो ये बाढ़ के समय क्या होता है ये हमने देखा। अब है बाढ़ का पानी उतर जाने के बाद और हमारा कर्तव्य क्या है। बहुत से लोग ऊंचे और पक्के मकानों में आसरा लेने की कोशिश करते हैं। पानी की धारा में पशुओं के शव तथा सांप, बिच्छू आदि विषैले जीव जंतु भी बहते हुए नजर आते हैं। आसपास गांव के लोग सहायता के लिए आ पहुंचते हैं। सरकारी तौर पर भी सहायता कार्य शुरू होता है। लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया जाता है। हेलीकॉप्टरों के जरिए बाढ़ पीड़ितों लोगों को मदद पहुंचाई जाती है। सामाजिक संस्थाएं भी सहायता के लिए आगे आती हैं। तो ये बाढ़ के आने पर क्या होता है ये वो दिया है।
बाढ़ के परिणाम स्वरूप सैकड़ों हजारों मनुष्य और पशु पक्षी मौत के घाट उतर जाते हैं। ये बाढ़ के जाने के बाद का दृश्य है। स्त्रियां और बच्चे बेसहारा हो जाते हैं। बेघर लोगों का कोई शुमार नहीं रहता। उनके पास पहनने के लिए कपड़े नहीं होते। खुराक और पानी का, पीने का पानी भी दुर्लभ हो जाता है। गड्ढों में जमा पानी और कीचड़ को दूर करना मुश्किल हो जाता है। रास्ते और पुल टूट जाते हैं। संचार व्यवस्था ठप हो जाती है। बाढ़ के कारण संपूर्ण जनजीवन चौपट हो जाता है और लाखों की संपत्ति मिट्टी में मिल जाती है। जानलेवा बीमारियां फैलने लगती है। अब हमारा क्या कर्तव्य होता है? तो हमारे देश में गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी, नर्मदा आदि नदियों में वर्षा ऋतु में अक्सर भीषण बाढ़ आती है। तब आसपास विनाश, हाहाकार और दुख भरे दृश्य दिखाई पड़ते हैं। इस परिस्थितियों में बाढ़ पीड़ितों की भरपूर सहायता करने के अतिरिक्त बाढ़ रोकने के लिए कारगर उपाय भी करना बहुत ज़रूरी है। हम सब मनुष्यों को बाढ़ की परिस्थिति में लोगों की मदद करनी चाहिए, उनकी सहायता करनी चाहिए और उसके अतिरिक्त बाढ़ को रोकने के लिए अनेक उपाय जो होते हैं वो हमें करना चाहिए। तो इस प्रकार से हमने देखा कि कैसे इसकी रूपरेखा होती है, किन किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए ताकि आप एक अच्छे निबंध लिख सकें। तो उम्मीद है आपको ये निबंध लेखन समझ में आया होगा, क्योंकि ये आपके लगभग दस मार्क के भी आ सकते हैं, तो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है ये। तो ये अगर आपको समझ में आया हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना, कमेंट करना ना भूलें। Thank you.